चलिए देखते हैं झारखंड के Bhugarbhik sanrachna को। जैसा मैंने पहले कहा था कि JHARKHANDPEDIA में उद्देश्य यह होगा कि जब भी हम झारखंड देखेंगे तो साथ ही साथ भारत और विश्व दोनों को देखेंगे। लेकिन ये एक ऐसा टॉपिक है Bhugarbhik sanrachna कि इसको झारखंड से शुरू करेंगे तो अच्छी तरह से समझ में नहीं आएगी, इसीलिए क्यों ना इसे विश्व से ही शुरू करते हैं। और चलिए देखते हैं विश्व की Bhugarbhik sanrachna को बहुत ही तेज़ी से कि विश्व में Bhugarbhik sanrachna कैसे अपना वर्तमान रूप आई और कैसे जीवों की उत्पत्ति हुई और फिर कैसे मानव का वर्चस्व स्थापित हुआ। तो चलिए हम जानते हैं कि Bhugarbhik sanrachna को अगर समझना हो तो सबसे पहले हम लोगों को क्या करना होगा कि हम लोगों को इसके कालखंड को बांटना होगा। तो कालखंड जनरली हम लोग क्या करते हैं देख लेते हैं। हम लोग कालखंड को सहजता से समझने के लिए करते हैं सबसे पहले महाकल्प, फिर कल्प और फिर युग। इस तरह हम लोग बांट कर देखते हैं कि इसका कालखंड में पृथ्वी की Bhugarbhik sanrachna और जीवों की उत्पत्ति में कैसे ये बदलाव आया। तो चलिए महाकल्प, तो महाकल्प में आप जानते हैं कि जो महाकल्प हम लोगों को पढ़ना होता है उसे हम लोग प्री पेलियोजोइक या एजोइक महाकल्प कहते हैं, दूसरा पेलियोजोइक महाकल्प, तीसरा मेसोजोइक महाकल्प और चौथा सेनोजोइक महाकल्प। उसी तरह इन्हीं महाकल्प के अंदर हम लोग को कल्प पढ़ना पड़ेगा और फिर कल्प के अंदर हम लोग को युग करना पड़ेगा। तो चलिए इस तरह देखते हैं पृथ्वी की Bhugarbhik sanrachna, फिर ऑक्सीजन कैसे आया, फिर जीवों की उत्पत्ति कैसे प्रारंभ हुई और फिर मानव का अस्तित्व कैसे आया। जी हाँ, भूले ना, डायनासोर जैसे विशाल जीव का अस्तित्व समाप्त भी तो हुआ है। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं महाकल्प को। तो महाकल्प में हम लोग देखेंगे प्री पेलियोजोइक या एजोइक, इसके बाद पेलियोजोइक, मेसोजोइक और सेनोजोइक। तो चलिए लिख लेते हैं सबसे पहले प्री पेलियोजोइक या एजोइक। प्री पेलियोजोइक, प्री पेलियोजोइक, इसी को एक दूसरा हम लोग बोलते हैं एजोइक, यह महाकल्प है। फिर हम लोग देखेंगे पेलियोजोइक और फिर इसके बाद देखेंगे हम लोग मेसोजोइक और फिर देखेंगे सेनोजोइक। मैं ऐसे नामों को शामिल कर रहा हूँ जो पेलियोजोइक होगा, जोइक, मेसोजोइक और सेनियोजोइक। तो मैं बता रहा था कि मैं ऐसे नामों को शामिल कर रहा हूँ जो बार-बार पूछा जा रहा है और मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, इसलिए मैं इसे शामिल कर रहा हूँ। इसमें क्या होगा कि आपको ये समझ में आएगा कि पूछा क्या जा रहा है। ऐसे जब पृथ्वी की Bhugarbhik sanrachna को हम लोग समझने का कोशिश करते हैं तो यह अपने आप में फिजिकल ज्योग्राफी का बहुत ही विशाल चैप्टर है, लेकिन हम उसे ही जानेंगे और उस पर ही फोकस होगा, जिससे हमारे प्रश्न जो एग्जाम में पूछे जाएंगे उसका हम हल सहजता से कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग देख रहे हैं महाकल्प में, तो महाकल्प में प्री पेलियोजोइक, एजोइक, पेलियोजोइक, मेसोजोइक और सेनोजोइक का जिक्र हम लोगों को करना है। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं पेलियोजोइक में। तो पेलियोजोइक में जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट कालखंड है आप अच्छी तरह से जानते हैं उसको, जी हाँ, और बहुत ही लोकप्रिय है ये PRICAMBRIAN, PRICAMBRIAN क्या होगा, कल्प, महाकल्प के अंदर कल्प। चलिए, तो मैंने कहा था कि हम लोग यहाँ देखेंगे पहले महाकल्प, फिर कल्प और फिर युग। इस तरह हम लोग विश्व के Bhugarbhik sanrachna, जीवों की उत्पत्ति इत्यादि को आसानी से समझ सकते हैं। तो चलिए, मैंने यहाँ देखा, हम आपके साथ हम लोगों ने देखा कि ये महाकल्प जो है, तो चलिए महाकल्प का एक टाइमलाइन देख लेते हैं। तो जो महाकल्प का टाइमलाइन है, सबसे पहले प्री पेलियोजोइक का, तो प्री पेलियोजोइक जो है 450 से लेकर 60 करोड़ वर्ष, 60 करोड़ वर्ष पूर्व की बात है। फिर हम लोग देखते हैं पेलियोजोइक का, तो ये 40 से लेकर 22.5 करोड़ वर्ष पूर्व की बात है। फिर हम लोग देखेंगे मेसोजोइक, तो मेसोजोइक 22.5 से लेकर 6.5 करोड़, 22.5 से लेकर 6.5 करोड़ वर्ष पूर्व की बात है। और फिर सेनोजोइक की जब बात करेंगे तो यह हो जाएगा 7 करोड़ वर्ष पूर्व से लेकर 10 लाख वर्ष पूर्व तक की। चलिए ये टाइमलाइन हो गया, हम लोगों ने टाइमलाइन देख लिया। चलिए बहुत तेज़ी से रिपीट करते हैं हम। प्री पेलियोजोइक या एजोइक का जो कालखंड है वो 450 से लेकर 60 करोड़ वर्ष पूर्व तक, जबकि पेलियोजोइक का कालखंड 40 से लेकर 22.5 करोड़ वर्ष पूर्व है। और फिर इसी तरह मेसोजोइक का 22.5 से लेकर 6.5 करोड़ वर्ष पूर्व है। और फिर आगे हम लोग अगर बढ़ते हैं तो हम लोगों को दिखाई देता है क्या, हम लोग को दिख रहा है कि सेनोजोइक के जो कालखंड है वो 7 करोड़ से लेकर 10 लाख वर्ष पूर्व की घटना है। तो चलिए अब बहुत तेज़ी से देख लेते हैं हम लोग कि PRICAMBRIAN कालखंड में क्या हुआ। तो चलिए हम लोग ये जानते हैं कि PRICAMBRIAN का कालखंड जब शुरू हुआ तो इससे पहले क्या हुई थी। तो बहुत ही सहजता से हम लोग इसको देखेंगे कि क्या हुआ था। तो हम लोग ने, हम लोग एक जानते पृथ्वी की उत्पत्ति का जो सिद्धांत है उसमें क्या जानते हैं कि एक महाविस्फोट होता है। महाविस्फोट, जब महाविस्फोट हुआ, ये महाविस्फोट थ्योरी जो है ये बार बार पूछा जाता है कि महाविस्फोट थ्योरी किसने दिया। पृथ्वी की उत्पत्ति का महाविस्फोट थ्योरी लाप्लासा ने दिया है। तो चलिए देखते हैं, महाविस्फोट हुआ और जब महाविस्फोट हुआ तो आकाशगंगा का निर्माण हुआ। महाविस्फोट से ही कई आकाशगंगा बने, आकाशगंगा, और फिर आकाशगंगा से, आकाशगंगा से क्या हुआ, आकाश, कई आकाशगंगा बने और फिर आकाशगंगा से तारों का निर्माण प्रक्रिया आरंभ हुआ। और आप जानते हैं, आप जानते हैं कि सूर्य जो है वह एक तारा है और सूर्य से ही सौरमंडल बना, सूर्य के आसपास के विभिन्न ग्रहों से सौरमंडल बना और सौरमंडल में ही कई ग्रह बने और इन्हीं ग्रहों में से एक जो है वह हमारा हीरो ग्रह, जी हाँ, हीरो ग्रह पृथ्वी है। तो इस तरह हम देखते हैं कि PRICAMBRIAN से पहले की घटना है ये। हम बात कर रहे हैं 450 करोड़ वर्ष से लेकर 60 करोड़ वर्ष पूर्व की, उससे पहले की घटना जिसमें महाविस्फोट थ्योरी से पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे हुई। तो फिर महाविस्फोट हुआ, लाप्लासा का थ्योरी है ये। इससे आकाशगंगा बना, कई आकाशगंगा बने। आकाशगंगा, आकाशगंगा में से एक में तारों का निर्माण हुआ। इन्हीं तारों में से एक सूर्य भी एक तारा है और सूर्य के, के विभिन्न ग्रहों से मिलकर सौरमंडल बना और विभिन्न ग्रहों में से ही एक है पृथ्वी। तो इस तरह आप देख रहे हैं सहजता से कि महाविस्फोट के सिद्धांत के बाद क्या होता है। अब हम देख पा रहे हैं कि महाविस्फोट के सिद्धांत के बाद पृथ्वी की उत्पत्ति हुई। चलिए इसे देख लिए, समझ लेते हैं, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। अब क्या हुआ कि पृथ्वी की उत्पत्ति हो चुकी है, लेकिन जब पृथ्वी की उत्पत्ति हुई, अब बात कर रहे हैं हम लोग CAMBRIAN काल की, तो जब पृथ्वी की उत्पत्ति हुई तो इस दौरान क्या हुआ? तो पृथ्वी की जब उत्पत्ति हुई सूर्य से, सौरमंडल का एक सदस्य, तो पृथ्वी की जब उत्पत्ति हुई तो जब प्रारंभिक अवस्था में जो पृथ्वी था इसमें क्या था? तो इसमें क्या था? हीलियम और हाइड्रोजन की प्रधानता, हीलियम और हाइड्रोजन। अब आप देख रहे हैं यहाँ हीलियम और हाइड्रोजन, जो पृथ्वी आज भी देखते हैं सूर्य में सर्वाधिक मात्रा में, सूर्य में हीलियम और हाइड्रोजन ही सर्वाधिक है। उसी तरह पृथ्वी उत्पत्ति के समय भी हीलियम और हाइड्रोजन ही सर्वाधिक था। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब पृथ्वी बनी थी तो उस समय इसमें ऑक्सीजन नहीं था। मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात बार बार पूछा जाता है कि ऑक्सीजन पृथ्वी उत्पत्ति के समय कौन सा गैस था, उसमें आपका ऑक्सीजन ऑप्शन रहेगा और ऑक्सीजन ऑप्शन होगा कि ऑक्सीजन नहीं था। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए अब फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो अब देखेंगे कि आखिर कैसे जब ऑक्सीजन नहीं था और पृथ्वी प्रारंभ में क्या था, तो पृथ्वी प्रारंभ में एक गैसीय पिंड था, गैसीय गैसीय पिंड हो गया, गैसीय पिंड है। प्रारंभ में पृथ्वी गैसीय पिंड है जिसमें ऑक्सीजन नहीं था, ये बात अच्छी तरह से याद करना है, दिमाग में ध्यान में रखना है। तो अब क्या हुआ कि देखिए अब गैसीय अवस्था जो है धीरे धीरे क्या होता है कि गैसीय अवस्था अब धीरे धीरे तरल अवस्था में अवस्था में बदलने लगता है। और फिर हम बहुत देखते हैं कि यह तरल अवस्था से अब क्या बदलाव होगा कि देखिए पहले यह गैसीय पिंड था, तरल अवस्था में बदला, और अब जो बदलाव हम लोग देखेंगे यह बदलाव मोस्ट इम्पॉर्टेंट बदलाव है, और यह बदलाव है पृथ्वी का ठोस अवस्था में बदलना, ठोस अवस्था में आना। ये ठोस अवस्था में आने से क्या बदलाव आया देखिए, तो जब ठोस अवस्था में यह आ गया तो देखिए ठोस अवस्था में जब आई है तो क्या हुआ कि इसमें ज्वालामुखी विस्फोट हुआ, ठीक है, एक ज्वालामुखी विस्फोट हुआ। अब जान रहे हैं कि ज्वालामुखी विस्फोट हुआ तो ज्वालामुखी जब विस्फोट हुआ तो इससे क्या-क्या निकलता है, ज्वालामुखी विस्फोट से क्या-क्या निकलता है, बार-बार एग्जाम में पूछा जाता है कि इसमें सर्वाधिक क्या निकलता है। तो आप जानते हैं जलवाष्प होगा, नाइट्रोजन होगा और ऑक्सीजन होगा, और कहीं धूल धूल धूलकन, चलिए धूलकन लिख देता हूँ, धूलकन, चलिए ठीक है। तो ये कब हो रही है देखिए, जब ये ठोस अवस्था में बदला, ठोस अवस्था में ज्वालामुखी विस्फोट होना आरंभ हुआ और उससे जलवाष्प, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, धूलकन हुआ। तो इस तरह क्या होता है देखिए, अब एक क्रांतिकारी बदलाव अब अभी देखेंगे कि क्या हुआ। तो क्रांता-, क्रांतिकारी जो बदलाव हुआ वह हुआ कि इसके कारण देखिए ध्यान से कि ठोस अवस्था में बदलने के बाद ज्वालामुखी विस्फोट आरंभ हुआ और इसके कारण जलवाष्प, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और अन्य, अन्य गैस धूलकण के कारण क्या हुआ, वायुमंडल बना, वायुमंडल बना। अब जानते हैं, जानते हैं कि जीवन कहीं भी पनपे उसके लिए क्या जरूरी है, तो सिर्फ ऑक्सीजन जरूरी नहीं है या सिर्फ जल जरूरी नहीं है, एक वातावरण। अब वातावरण का निर्माण कौन करता है, तो वायुमंडल करता है। वातावरण का निर्माण कौन करता है, तो वायुमंडल करता है। इस तरह आप देख रहे हैं यहाँ, अब आपका ध्यान आसानी से इन चीज़ों पे आ गया होगा कि कैसे जब पृथ्वी की उत्पत्ति हुई तो एक गैसीय पिंड तरल अवस्था में बदला, फिर ठोस अवस्था में बदला और फिर ज्वालामुखी विस्फोट के कारण वायुमंडल बना। इसका मतलब यह है कि जब ऑक्सीजन नहीं था तो जब पृथ्वी अपना प्रारंभिक रूप ले रहा था तो उस समय वायुमंडल नहीं था।
जब ऑक्सीजन नहीं था तो उस समय क्या हुआ कि वायुमंडल भी नहीं है, वायुमंडल भी नहीं है तो इस तरह क्या, जब वायुमंडल नहीं है, ऑक्सीजन नहीं है तो क्या जीवन होगा? निश्चित रूप से नहीं होगा। इसीलिए कहा जाता है कि पृथ्वी जब की उत्पत्ति की जब समय आई थी तो न वायुमंडल था, ऑक्सीजन तो था ही नहीं, तो पृथ्वी की उत्पत्ति कहाँ से आरंभ हुई? चलिए मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आता है यहाँ से कि पृथ्वी की उत्पत्ति जो हुई वह, चलिए यहाँ देख लीजिए, पृथ्वी की जो उत्पत्ति का, पृथ्वी की उत्पत्ति के बाद इसमें जीव और उसका प्रसार और पृथ्वी का वर्तमान रूप के लिए जो जिम्मेदार है वो जिम्मेदार क्या है? ज्वालामुखी विस्फोट। ज्वालामुखी विस्फोट। इसीलिए कहा जाता है कि पृथ्वी में जीवन जो आरंभ हुआ वह ज्वालामुखी विस्फोट से हुआ, अर्थात ज्वालामुखी के भेंट से हुआ। अब भेंट किसको कहते हैं? ज्वालामुखी जिसको फोड़कर बाहर निकलती है, यह भेंट है। तो एक प्रश्न ये भी हो गया कि जीवन, पृथ्वी में जीवन की उत्पत्ति के लिए जो सबसे ज़्यादा जरूरी है वह है ज्वालामुखी विस्फोट, जिसके बाद पृथ्वी में जीवन की उत्पत्ति हुई। चलिए, जब पृथ्वी की जीवन की उत्पत्ति हो गई तो अब देख लेते हैं कि क्या कालखंड में अब क्या हो रहा है। तो चलिए बहुत ही कम समय में इसे देखने का और समझने का प्रयास करते हैं हम सभी। तो चलिए देख लेते हैं। अभी हम लोग ने बात किया कि कैसे PRICAMBRIAN kalp में हम लोग बात करेंगे कि क्या बदलाव आया, क्या हुआ। तो PRICAMBRIAN kalp में ये ज्वालामुखी विस्फोट के बाद धीरे धीरे वायुमंडल का निर्माण हुआ और ऑक्सीजन भी आने लगा और जीवन आरंभ हुआ। और जो जीवन की शुरुआत हुई वो शुरुआत किसके रूप में था? तो समुद्र में समुद्री घास, छोटे जीव जो समुद्र में पाए जाते थे, हो सकता है ये कोशीय कोशीय ही हो या फिर जीवाणु, ठीक है। तो इस तरह हम लोग देख रहे हैं कि PRICAMBRIAN kalp में जो जीव आरंभ हुआ वो जीव कौन थे? तो समुद्री घास, छोटे जलीय जीव, एक कोशीय जीव या जीवाणु। तो अब हम लोग देख रहे हैं PRICAMBRIAN kalp में यह घटना शुरू हो चुकी है। तो चलिए बहुत ही तेज़ी से अब आगे बढ़ते हैं और अब हम लोग देख लेते हैं कि पेलियोजोइक, चलिए अब हम लोग देख लेते हैं कि जो पेलियोजोइक है तो पेलियोजोइक महाकल्प में क्या हुआ था। तो पेलियोजोइक महाकल्प में हम लोगों को तीन कल्प पढ़ना है, CAMBRIAN kalp, सिलूरियन कल्प और कार्बोनिफेरस कल्प। चलिए इसमें हम लोग को तीन कल्प देखना है। अभी हम लोगों ने वहाँ देखा था प्री पेलियोजोइक में PRICAMBRIAN, चलिए इसको देखते हैं कैम्ब्रियन, कैम, कैम्ब्रियन कल्प, सिलेरू, हाँ ये है सिलूरियन कल्प, सिलूरियन, सिलूरियन कल्प, और ये कार्बनीफेरस, कार्बनीफेरस कल्प। और ये कल्प हम लोग बात कर रहे हैं किसका, तो हम लोग बात कर रहे हैं पेलियोजोइक महाकल्प का, जिसका कालखंड 40 से लेकर 22.5 करोड़ वर्ष पूर्व था। तो पेलियोजोइक में हमको जानना है तीन कल्प को, कैम्ब्रियन कल्प, सिलूरियन कल्प और कार्बनीफेरस कल्प। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कैम्ब्रियन पल्प कल्प। तो कैम्ब्रियन कल्प में क्या हुआ, चलिए देख लेते हैं। तो कैम्ब्रियन कल्प में जो PRICAMBRIAN कालखंड में समुद्र, समुद्री जीव, समुद्र में घास, छोटे जीव, जीवाणु जो पनप रहे थे, उसकी संख्या में अप्रत्याशित रूप से वृद्धि हुई। अर्थात जलीय जीव, जलीय जीवों, घासों, जीवाणुओं, अभी हम लोग बात कर रहे हैं जल में की संख्या में अप्रत्याशित वृद्धि हुई। जो शुरुआत कैम्ब्रियन कालखंड, PRICAMBRIAN कालखंड में हुआ था, वह कैम्ब्रियन कालखंड में आते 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 बृहद रूप धारण करने लगा। अब हम लोग देख लेते हैं सिलूरियन कल्प को। तो सिलूरियन कल्प में जो हम लोगों को जानना है, तो सिलूरियन कल्प में क्या हुआ, मोस्ट इम्पॉर्टेंट। अभी तक हम लोगों ने देखा PRICAMBRIAN और कैम्ब्रियन कालखंड में जल में ही जीव, घास फूस, जीवाणु पनप रहे थे, किसी जीव पनप रहे थे। लेकिन सिलूरियन कालखंड में जो सबसे महत्वपूर्ण बात हुई वह था स्थल खंड में किसका पौधा, स्थल खंड में।
हम लोगों ने अभी देखा कि कैसे कैम्ब्रियन कल्प में समुद्री जलीय जीवों की संख्या में अप्रत्याशित रूप से वृद्धि हुई। अब देख रहे हैं हम लोग सिलूरियन कल्प की। तो सिलूरियन कल्प में पहली बार स्थलखंड में जीवन आरंभ हुआ और जीवन आरंभ होने का क्या था कि वो था छोटे घास फूस और पौधे। इसके बाद हम लोग अब देखेंगे कार्बनीफेरस में। तो चलिए देख लेते हैं कार्बनीफेरस में क्या हुआ था। तो कार्बनीफेरस में प्रक्रिया जो हुई थी, कार्बनीफेरस में हम लोग जानते हैं कि संपूर्ण पृथ्वी जो है उसके केंद्र में पेंजिया जो कि ठोस भाग था, जबकि इसके चारों ओर पेंथलासा जलीय भाग था। लेकिन इस दौरान एक बात करना जरूरी है कि कैसे समुद्र में स्थलीय जीवों की संख्या में प्रत्याशित रूप से वृद्धि हुई और रेंगने वाले जीवों का भी वर्चस्व आया और फिर देखते ही देखते विशाल जीव समूह का निर्माण पृथ्वी में दिखाई देने लगा। कार्बनीफेरस कल्प की एक अत्यंत महत्वपूर्ण घटना वह है पृथ्वी का वर्तमान रूप का आरंभ होना। देखते हैं हम लोग कैसे कि पृथ्वी धीरे धीरे महाद्वीप और महासागर में के वर्तमान रूप में आया या फिर अपना रूप ग्रहण किया। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि जो संपूर्ण पृथ्वी था उसके केंद्र में जो ठोस भाग था उसे पेंजिया कहते हैं, जबकि उसके चारों ओर का जो जलीय भाग था उसे पैंथलासा कहते हैं। और फिर यहीं से देखते हैं हम कि कैसे पेंजिया और पैंथलासा बाद में बदलाव लाता है और फिर इसके बीच में पृथ्वी के बीचों बीच टीथिस सागर रहता है, जबकि उत्तर की भाग को अंगारा लैंड या लॉरियस कहा जाता है, जबकि दक्षिणी भाग को गोंडवाना कहा जाता है। और इस तरह पृथ्वी में स्पष्ट विभाजन आरंभ हो जाता है द्वीप को के मध्य समुद्रों का, और फिर जो स्वरूप आता है उभर कर वह वर्तमान स्वरूप से मिलता जुलता पृथ्वी के महाद्वीप और सागरों का रूप है, जिसे जिक्सो फिट जो वैगनर का कॉन्टिनेंटल थ्योरी है उसमें कहा जाता है कि पृथ्वी के महाद्वीपों को अगर एक साथ समेटा जाए तो वह जिक्सो फिट की तरह फिट हो जाएंगे और वही धीरे धीरे अलग होकर वर्तमान स्वरूप में आया है। तो यह स्वरूप जो आरंभ हुआ था वो कार्बनीफेरस कल्प का ही था। और आपको अच्छी तरह से याद होगा कि अभी हमने कहा कि उत्तर में अंगारा लैंड और दक्षिण में गोंडवाना लैंड के मध्य में जो टिथिस सागर था, उसी टिथिस सागर में क्या हुआ? जी हाँ, क्रांतिकारी घटना हुई और वह क्रांतिकारी घटना हमारे भारत को महान बनाती है। वह है महान हिमालय का जन्म। टिथिस सागर से ही महान हिमालय का जन्म हुआ।
और इस तरह हम देख रहे हैं कि कार्बोनिफेरस कल्प में क्या बदलाव आया। तो हमने अभी देखा कि प्री पेलियोजोइक के PRICAMBRIAN में कैसे पृथ्वी गैस के गोला से जीवों की उत्पत्ति हुई, फिर पेलियोजोइक के CAMBRIAN कल्प में जलीय जीवों की संख्या में वृद्धि हुई, फिर सिलुरियन कल्प में स्थल में जीवन आरंभ हुआ और फिर कार्बोनिफेरस कल्प में देखा हमने कि कैसे पृथ्वी ने अपना वर्तमान रूप लेना आरंभ किया और इसी दौरान मछलियों का वर्चस्व, समुद्र में जीवों की संख्या में अप्रत्याशित रूप से वृद्धि और रेंगने वाले जीवों की संख्या में भी अत्यंत वृद्धि हुई। और फिर हम अब आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं मेसोजोइक महाकल्प की। तो मेसोजोइक महाकल्प में हम बात करेंगे ट्रायसिक कल्प की और जुरासिक कल्प की। और आपको याद होगा कि मेसोजोइक कल्प का जो कालखंड है वह 22.5 करोड़ वर्ष पूर्व से लेकर 6.5 मतलब 6.5 करोड़ वर्ष पूर्व के मध्य का है। तो अभी हम लोग जो देखेंगे वह है ट्रायसिक कल्प। तो ट्रायसिक कल्प में क्या बदलाव आता है और यह बदलाव कैसे स्तनधारियों के लिए काया पलट कर देती है, तो चलिए इसमें देखते हैं कि ट्रायसिक कल्प में जो छोटे-छोटे रेंगने वाले जीव थे, जिसका अभ्युदय हम जान रहे हैं कार्बोनिफेरस में ही हो चुका था, कार्बोनिफेरस कल्प में, वह अब स्तनधारियों में बदलने लगा। अर्थात छोटे स्तनधारियों का जो शुरुआत है वह ट्रायसिक कल्प में हुआ। यहाँ एम्फीबियन का भी वर्चस्व काफ़ी बढ़ गया था। चलिए अब बात करते हैं मेसोजोइक महाकल्प के जुरासिक महाकल्प की, जुरासिक कल्प की, महाकल्प नहीं, चूँकि यह महाकल्प मेसोजोइक हो गया और इसके अंदर हम बात कर रहे थे ट्रायसिक कल्प और जुरासिक कल्प की। तो जुरासिक कल्प की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले ये मैं बता दूं कि जुरासिक कल्प जो है यह डायनासोर युग है। तो यह कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए कि जो डायनासोर युग के कारण इसका नाम जुरासिक कल्प पड़ा है। चलिए मैं स्पष्ट कर दूं कि जुरासिक नाम के पीछे का कारण यह है कि जूरा पहाड़ी स्विट्ज़रलैंड में है और स्विट्ज़रलैंड की जूरा पहाड़ी में कुछ साक्ष्य मिले जूरा डायनासोर से जुड़े हुए, इसीलिए इसका नाम जुरासिक कल्प रखा गया। और जुरासिक कल्प जो है यह स्तनधारियों के प्रभावशाली युग का आरंभ करता है और यह युग जो शुरू होता है वह डायनासोर के वर्चस्व से शुरू होता है। आप जानते हैं कि डायनासोर अब तक पृथ्वी के ज्ञात विशालतम जीवों में से एक, जिनका वर्चस्व
पृथ्वी पर था और यह बहुत ही प्रभावशाली ढंग से अपना जीवन यापन करता था, परंतु किसी न किसी कारणवश संभवतः वैज्ञानिकों का मानना वातावरण में बदलाव, जिसके कारण विशालकाय डायनासोर का अस्तित्व भी समाप्त हो जाता है। तो इस तरह हम अभी देख हमने देखा कि मेसोजोइक महाकल्प के ट्रायसिक कल्प में रेंगने वाले जीव छोटे स्तनधारी में बदलते हैं और फिर Jurassic kalp में डायनासोर जैसे विशाल स्तनधारियों का वर्चस्व आरंभ होता है और देखते ही देखते यह वर्चस्व समाप्त भी हो जाता है। तो चलिए अब देखेंगे हम लोग सेनोजोइक महाकल्प को। अब तक हमने देख लिया प्री पेलियोजोइक महाकल्प, फिर हमने देखा पेलियोजोइक महाकल्प और फिर देखा हमने मेसोजोइक महाकल्प। तो चलिए अब बात करेंगे हम लोग सेनोजोइक महाकल्प की। तो सेनोजोइक महाकल्प में हमें जो देखना है वह है तृतीय कल्प और चतुर्थ कल्प। तो पहले मैं ये बता दूं कि सेनोजोइक महाकल्प का जो कालखंड है यह लगभग सात करोड़ वर्ष पूर्व से लेकर दस लाख वर्ष पूर्व के मध्य है। लेकिन हम जब बात करते हैं तृतीय कल्प की, तो तृतीय कल्प का जो कालखंड होगा वह सात करोड़ से लेकर एक करोड़ वर्ष पूर्व के मध्य होगा, जबकि चतुर्थ कल्प का जो कालखंड होगा वह एक करोड़ से लेकर दस लाख वर्ष पूर्व की है। हम लोग अभी देख रहे हैं सेनोजोइक महाकल्प के तृतीय कल्प के अंदर क्या क्या देखना है। तो तृतीय कल्प के अंदर हम जो देखेंगे वह है इयोसिन युग, इकोसिन युग, मायोसिन युग और प्लायोसिन युग को। तो पहले मैं बता दूं कि तृतीय कल्प के जिन युगों को मैं इसमें शामिल किया हूं उससे बार बार प्रश्न पूछा जाता है और ये महत्वपूर्ण है क्योंकि ये टाइमलाइन काफ़ी लंबा होता है और सभी से प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं, इसलिए केवल उसी कालखंड को इसमें शामिल किया गया है जिससे निरंतर प्रश्न पूछे जाते हैं। तो चलिए अभी हम देख रहे हैं तृतीय कल्प के इयोसिन युग, इकोसिन युग, मायोसिन युग और प्लायोसिन युग को। तो इसे देख लेते हैं। तो
प्लायोसिन युग। हाँ ठीक है, तो चलिए आप देखते हैं हम लोग कि हम लोग क्या देख रहे हैं कि हम लोग देख रहे हैं सेनोजोइक महाकल्प। सेनोजोइक महाकल्प के अंदर तृतीय कल्प और तृतीय कल्प के अंदर हम लोग देख रहे हैं इयोसिन युग को। तो इयोसिन युग को आदि नूतन युग भी कहा जाता है। यह पूछा भी जाता है क्योंकि कभी-कभी ऑप्शन हिंदी में ही रहता है, तो आपको यह भी जान लेना है कि इयोसिन युग को आदि नूतन, इकोसिन युग को अधिनूतन, मायोसिन युग को अल्पनूतन और प्लायोसिन युग को अतिनूतन कहा जाता है। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं कि इयोसिन युग में हम जान रहे हैं कि हिमालय का बनना शुरू हुआ था और इकोसिन युग यानी अधिनूतन युग में सबसे बड़ा क्रांतिकारी जो उत्पत्ति हुई जिसका वर्चस्व आज है पृथ्वी में, जी हाँ, वह मानव और मानव का जो अभ्युदय आरंभ हुआ वह वनमानुष के रूप में हुआ था। और आप देख रहे हैं कि वनमानुष में ही मानुष छुपा हुआ है और इसी से हमारा जीवन आरंभ हुआ। फिर आगे हम लोग बात कर रहे हैं मायोसिन युग की। तो मायोसिन युग जिसे अल्पनूतन के नाम से जानते हैं, इसमें महान हिमालय का निर्माण हुआ। और आप जानते हैं कि महान हिमालय में ही विश्व की लगभग सभी ऊंची पर्वत श्रेणियां हैं और हिमालय की भूमिका भारत के लिए क्या है आप अच्छी तरह जानते हैं। फिर हम लोग बात कर रहे हैं प्लायोसिन युग की, जो अति नूतन के नाम से भी जाना जाता है। इसमें हिमालय का निर्माण पूरा होता है, अर्थात शिवालिक श्रेणी का भी निर्माण हो जाता है। इस तरह हम देखते हैं सेनोजोइक महाकल्प के तृतीय कल्प के अंदर इयोसिन युग में जहां हिमालय बनना शुरू होता है और प्लायोसिन युग तक में हिमालय बनकर पूरा हो जाता है। लेकिन एक और इम्पॉर्टेंट बात जो प्लायोसिन युग के साथ है, जो पूछा जाता है बार बार, वह यह है कि पृथ्वी का जो वर्तमान में महाद्वीप और महासागर में विभाजन है उसका अंतिम रूप जो है वो प्लायोसिन युग में ही हुआ था। अर्थात अभी जो हम ग्लोब में महासागर और महाद्वीपों का विभाजन देखते हैं वह विभाजन प्लायोसिन युग से जुड़ा हुआ है, अर्थात प्लायोसिन युग से जुड़ा हुआ है, तृतीय कल्प से जुड़ा हुआ है और सेनोजोइक महाकल्प से जुड़ा हुआ है।
हमने अभी देखा सेनोजोइक महाकल्प के तृतीय कल्प के अंदर इयोसिन युग, जिसे आदि नूतन युग भी कहा जाता है, जब हिमालय बनना शुरू हुआ था। फिर इकोसिन युग जिसे अधिनूतन युग कहा जाता है, जब मनुष्य से मिलता जुलता वनमानुष का अभ्युदय हुआ। और फिर मायोसिन युग जिसे अल्पनूतन युग कहा जाता है, जहाँ महान हिमालय बना। और फिर प्लायोसिन युग जिसे अतिनूतन युग कहा जाता है, जिसमें शिवालिक श्रेणी का निर्माण पूरा हुआ, अर्थात हिमालय का निर्माण पूरा हुआ और महाद्वीप और महासागर को वर्तमान रूप मिला। चलिए अब बात करते हैं हम लोग सेनोजोइक महाकल्प के चतुर्थ कल्प में। तो चतुर्थ कल्प में हमें दो युग को जानना है, वह है प्लीस्टोसिन युग। प्लीस्टोसिन युग को अत्यंत नूतन युग या फिर अभिनूतन युग भी कहा जाता है, और इसी तरह होलोसिन युग जिसे आधुनिक युग कहा जाता है। प्लीस्टोसिन युग अत्यंत नूतन या अभिनूतन युग जिसे आदि मानव युग के नाम से जाना जाता है, जबकि होलोसिन युग जो है उसे आधुनिक मानव अर्थात होमो सेपियंस युग के नाम से जाना जाता है। और मैं आपको बता दूं कि इसका जो कालखंड है वह एक करोड़ वर्ष से लेकर दस लाख वर्ष पूर्व के बीच है। और इस समय जो पृथ्वी में सबसे ज़्यादा बदलाव हुआ था वह बदलाव था पृथ्वी में जलोढ़ मैदान, उपजाऊ भूमि का क्षेत्रफल में वृद्धि और बर्फीले क्षेत्रों में कमी, जिसने जीवन को फलने फूलने का मौका दिया। यह जीवन चाहे जीव जंतु के रूप में हो, मानव के रूप में हो या पेड़ पौधा के रूप में हो। इस तरह चलिए तेज़ी से देख लेते हैं कि हमने यहाँ क्या देखा। तो हमने देखा कि Prthvi ki utpati कैसे हुई, Prthvi me jivo ki utpati कैसे हुई, और फिर डायनासोर जैसे विशाल स्तनधारी की उत्पत्ति हुई और उसका अस्तित्व समाप्त हुआ, और मानव की जो उत्पत्ति हुई वह अपने चरम पर पहुंच चुका है। और बहुत ही तेज़ी से हम न केवल पृथ्वी बल्कि विश्व के सौरमंडल के अन्य ग्रहों की भी सैर करना आरंभ कर दिए हैं। इस तरह मानव का पृथ्वी में अभ्युदय हुआ और फिर वर्चस्व स्थापित हुआ। तो हमने देखा यहाँ कि Prthvi ki utpati कैसे हुई और जीवों के साथ साथ मानव का वर्चस्व भी कैसे स्थापित हुआ और पृथ्वी वर्तमान रूप कैसे प्राप्त किया।